सभी सम्माननीय अतिथि शिक्षक साथियों को नमस्कार। साथियों, थंबनेल देखकर आपको निश्चित तौर पर लगा होगा कि क्या सच में अतिथि शिक्षक साथी नियमित होने वाले हैं, क्या ऐसा कोई रास्ता निकाला गया है जिससे अतिथि शिक्षकों के नियमितीकरण का रास्ता साफ हो। तो हम वीडियो के प्रारंभ में ही यहाँ पर स्पष्ट कर देना चाहते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। लेकिन ये जो वीडियो है अतिथि शिक्षकों के लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। साथियों, मैं पिछले दो दिवस से अतिथि शिक्षकों की जो प्रतिक्रिया है वो देख रहा हूं, सुन रहा हूं। लगातार एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप जारी है। कोई किसी को सही बता रहा है, कोई किसी को सही बता रहा है, कोई किसी को गलत ठहरा रहा है तो कोई किसी को गलत ठहरा रहा है। ऐसे ही होगा आपका नियमितीकरण, ऐसे ही पूर्ण होंगी आपकी मांगे। मतलब बिल्कुल बच्चों की तरह आपकी प्रतिक्रियाएं अभी सामने आ रही हैं। आपने जो प्रदर्शन किया था, प्रदर्शन के आधार पर जो दबाव आपने राज्य सरकार पर और स्कूल शिक्षा विभाग के विभिन्न अधिकारियों पर बनाया था, उस दबाव को आप खुद अपने हाथों से ही कम करते जा रहे हैं। सबसे बड़ा आरोप मैंने अभी देखा कि जो अनुभव के अंक 10 से लेकर अधिकतम 50 अंक पोर्टल पर ऐड किए गए थे, ये दावा किया जा रहा है कि किसी संघ के प्रतिनिधि ने डीपीआई में जाकर आवेदन दिया और उसके आधार पर वो अंक हटा लिए गए। आपको लगता है ये सब चीजें हलवा है या ये सब इतना ज्यादा आसान है कि कोई भी जाके अभ्यावेदन दे देगा और डीपीआई के अधिकारी उस पर अमल कर लेंगे? आप यहां पर रणनीति ही नहीं समझ रहे हैं। जानबूझकर एजुकेशन पोर्टल हो, जीएफएमएस पोर्टल हो, उस पर ऐसे अपडेट दिए जा रहे हैं, लगातार उनमें बदलाव किया जा रहा है ताकि अतिथि शिक्षकों के जो संघ है उनमें आपस में ही खींचातानी हो और यहाँ विभाग और राज्य सरकार दोनों का ही काम आसान हो रहा है। जो कुछ महत्वपूर्ण बिंदु जिनके लिए राज्य सरकार और विभाग के अधिकारियों के बीच आपके साथ सहमति बनी थी, उनके आदेश जारी करवाने के बजाय आप सब आपस में उलझे हुए हैं। ये कतई ठीक नहीं है। मैं आपको स्पष्ट तौर पर बता देना चाहता हूं कि किसी भी पदाधिकारी के डीपीआई जाने से, उनके आवेदन देने से किसी भी प्रकार का बदलाव अतिथि शिक्षकों को लेकर पोर्टल पर नहीं किया गया है। चाहे इस पक्ष के आरोप हो या इस पक्ष के आरोप हो, सरासर गलत है। आपके संघ के जो प्रतिनिधि हैं उनकी यहां पर इच्छा शक्ति में कमी है। कहीं ना कहीं जिस मानसिकता के साथ उन्हें काम करना चाहिए, जो आदेश, जो जिन बिंदुओं पर सहमति बनी थी उनके आदेश निकलवाने का प्रयास करने के बजाय ये जो आरोप प्रत्यारोप का काम आप लोग कर रहे हैं, इसे कुछ पल के लिए दूर कर दीजिए।
वो कहावत बिल्कुल सही है, बंद मुट्ठी लाख की और खुली मुट्ठी खाक की। अगर आप ऐसे ही लड़ते झगड़ते रहे तो निश्चित तौर पर किसी के हाथ कुछ नहीं आने वाला। टेट पास वालों ने अलग ही मचा रखा है, जो नॉन टेट पास हैं उनका अलग चल रहा है, नॉन डीएड बीएड वाले अलग हैं, डीएड बीएड वालों का अलग है। जिन जो अनुभव है, जिनके पास अच्छा खासा अनुभव जो रखते हैं वो अभी वर्तमान में सेवा में नहीं है, उनका अलग चल रहा है। साथियों, अगर व्यक्तिगत हित को लेकर चलेंगे तो यहाँ किसी का भला नहीं होने वाला। हम यहाँ पर पूरी तरीके से स्पष्ट कर देना चाहते हैं, जब तक आप सभी एकजुट नहीं होंगे तब तक राज्य सरकार के कान पर जू नहीं रेंगेगी। इतना अच्छा माहौल आप लोगों ने अपनी मेहनत से बनाया, अच्छा प्रयास आप लोगों ने किया, लगातार आपने मेहनत की, उसके परिणाम स्वरूप निश्चित तौर पर कुछ बिंदुओं पर विभाग आपको लेकर आदेश जारी करने वाला था और आज आपके ही कारण, आपके पदाधिकारियों के कारण वो आदेश रुके हुए हैं, किसी और के वजह से नहीं रुके हुए हैं। आप में आपस में ही सामंजस्य नहीं है। भगवान के लिए कुछ दिनों तक आपस में लड़ना बंद कीजिए, एक मंच पर आइए, अपनी बात रखिए, निश्चित तौर पर आपकी मांगे पूरी होंगी। कोई किसी पर आरोप लगा रहा है, कोई किसी पर आरोप लगा रहा है, और मैं देख रहा हूं जो भी आरोप लग रहे हैं, अनुभव के अंक हटवाने को लेकर जो आरोप लग रहे हैं वो सरासर गलत है। कोई आवेदन डीपीआई में नहीं पहुंचा है और आवेदन पहुंचते भी है तो उन पर विचार डीपीआई इतनी जल्दी नहीं ले लेता। चार बजे आपके अनुभव के अंक जोड़े जाते हैं, रात में एक बजे डीपीआई काम कर रहा है तो एक बजे रात के आपके अंक हटा दिए गए उस आवेदन के आधार पर। आप यहां पर समझने का प्रयास ही नहीं कर रहे हैं। किसी के आवेदन देने से कुछ नहीं हुआ है, यहां पर आप विश्वास करिए। ये आरोप प्रत्यारोप का खेल बंद कीजिए, अपने अंदर झांकिए और हम कहां पर कमी कर रहे हैं उनमें सुधार कीजिए। एक अवसर है आपके पास, एक अच्छा मौका आया है आपके पास, कितना अच्छा माहौल बना था। माननीय शिक्षा मंत्री जी को अपने वक्तव्य पर खेद व्यक्त करना पड़ा। अच्छा खासा प्रदर्शन आपने किया, जिसको लेकर विभाग तो विभाग राज्य सरकार तक सकते में आ गई थी, बावजूद इसके आप उसका कोई लाभ नहीं उठा पाए। श्रेय की राजनीति करने लगे, इन्होंने ये किया, उन्होंने वो किया। मुझे इस तरीके से इस वीडियो के माध्यम से बोलना पड़ रहा है क्योंकि मैं लगातार आप लोगों के अपडेट देखता हूं। मुझे थंबनेल भी इस तरीके से रखना पड़ा जैसा मैं कभी रखता नहीं हूं। लिखा कुछ है, वीडियो में कुछ और चल रहा है यहाँ। लेकिन क्या वास्तव में ऐसे होगा आपका नियमितीकरण, ऐसे आपकी मांगे पूरी होंगी? एक बार विचार जरूर करिए, चाहे आप टी टीईटी पास हो, चाहे आप टीईटी पास ना हो, चाहे आप अनुभवहीन हो या आप लंबे समय से काम कर रहे हो, आपके पास डीएड बीएड हो या आपके पास डीएड बीएड ना हो, जब तक आप ऐसे नहीं होंगे तब तक कुछ नहीं होगा। सभी को साथ होना पड़ेगा और एक बार आप साथ हो गए तो धीरे धीरे सभी को लाभ मिलेगा, ये भी हम आपको आश्वस्त कर देना चाहते हैं।
लाभ देखिए, जिसके पास जितनी योग्यता होती है उसे अतिरिक्त लाभ मिलता है। अगर कोई टीईटी पास है, कोई डीएड बीएड है, किसी के पास अनुभव है, तो उन्हें उस आधार पर लाभ मिलेंगे। आप ये क्यों सोचते हैं कि केवल टीईटी पास वालों का ना हो जाए? अरे उनका भी होने दीजिए, आपका भी होगा, लेकिन एक साथ मिलजुल कर मांग रखिए तभी होगा। अन्यथा की स्थिति में ना टीईटी वालों का कुछ होगा, ना डीएड बीएड वालों का, ना अनुभव वालों का। धीरे धीरे आप देख ही रहे हैं, अतिशेष से लगभग पद भरे जा रहे हैं। यही एक सही समय था आपको अपनी मांगे मनवाने का, और इतना अच्छा माहौल बनवा माहौल बनाने के बावजूद आप उसका लाभ नहीं उठा पाए, तो इसमें आप व्यक्तिगत रूप से स्वयं जिम्मेदार हैं। आपके संघ के प्रतिनिधि सबसे ज्यादा जिम्मेदार हैं। किसी भी मुद्दे पर प्रखर तरीके से अपनी बात रख ही नहीं पाते हैं। कोई आदेश डीपीआई जारी करता उसको फर्जी बता दिया जाता है। क्या है ये? बिल्कुल बंद कीजिए, एकजुट होइए। सभी संघ के पदाधिकारियों से भी अनुरोध करना चाहते हैं, आपसी मतभेद भुलाकर एक मंच पर आइए, निश्चित तौर पर आपको सकारात्मक रिजल्ट मिलेंगे। शिक्षकों के साथ भी यही स्थिति थी, जब तक मांगे पूरी नहीं हुई थी तब तक वो एक मंच पर नहीं आए थे, सब एक साथ नहीं हुए थे, और जिस दिन एक साथ हुए थे परिणाम आपके सामने है। आज अलग से शिक्षा विभाग में कोई अलग अलग कैडर नहीं है, अब केवल शैक्षिक संवर्ग है जिसमें प्राथमिक शिक्षक, माध्यमिक शिक्षक और उच्च माध्यमिक शिक्षक आते हैं। शुरुआत से ही अब केवल संविदा, कैडर, अध्यापक संवर्ग सब कुछ खत्म कर दिया गया है। एक बड़ी जीत है। नहीं तो आप सभी को मालूम है क्या स्थिति थी स्कूल शिक्षा विभाग में शिक्षकों की। वो तब संभव हुआ जब सब एक हुए। तो आपको भी यहाँ पर एक होने की आवश्यकता है। यदि एक नहीं हो सकते तो फिर भूल जाइए कि आपका कुछ हो सकता है। जिस दिन आप एक हो जाएंगे, वर्तमान में जो माहौल आपको लेकर है, निश्चित तौर पर आपकी बहुत हद तक मांगे पूरी हो जाएंगी। ये हम आपको आश्वस्त कर देना चाहते हैं। सोचिएगा, विचार करिएगा। संघ के प्रतिनिधियों से भी करबद्ध निवेदन है, आपसी व्यवनस्था बुलाकर हजारों अतिथि शिक्षक साथियों के भविष्य को सुधारने का काम आप करने जा रहे हैं। हजारों अतिथि शिक्षकों का भविष्य आपके हाथ में है। एक बार ठंडे दिमाग से सोचिए, एक मंच पर आइए, आपसी मतभेद बुलाइए। आज के लिए इतना ही, मिलेंगे जल्दी नए टॉपिक एवं नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत मित्रों।